Hello my little dear friends, how are you all? Hope you are fit and fine. Come, let us know about the usage of since, for and from. पहले हम सिंस के यूसेज के बारे में जानते हैं। तो सिंस का यूसेज कहाँ होता है? जहाँ पे कोई डेफिनेट टाइम या पॉइंट ऑफ टाइम के बारे में बताया जाता है। नाउ डेफिनेट टाइम का मतलब क्या? What is the meaning of definite time? Definite time का मतलब है जैसे आप घड़ी देख रहे हो तो आप टाइम बताते हो one o'clock, two o'clock, three o'clock, तो ये घंटों का नाम है। सो, उसी तरह मंडे, ट्यूसडे, वेनसडे, उसी तरह ईयर का भी नाम है 2021, 2022, उसी तरह मंथ के भी नाम है जनवरी, फरवरी। उसी तरह you can say कि what is the date today, it is seventeenth, eighteenth. और किसी लाइफ के फेज के बारे में जैसे childhood, young age, old age, तो जो भी आप सेंटेंस बोल रहे हो, फॉर एग्जांपल मैं बता रही हूँ, मैं दो बजे से खेल रही हूँ, I have been playing since two o'clock. मैं दो बजे से पढ़ रही हूँ, मैं पाँच बजे से पढ़ रही हूँ, I have been studying since five o'clock. मैं दिल्ली में 2001 से रह रही हूँ, I have been living in Delhi since 2001। तो आप देख रहे हो कि कब से रह रहे हैं, कब से पढ़ रहे हैं, कब से खेल रहे हैं, वो बताया गया है। कब तक या कितना देर तक खेल रहे हैं ये नहीं बताया गया है। खाली क्या बताया जा रहा है कि कब से मैं काम शुरू, जो भी काम के बारे में बता रहे हैं वो काम कब से शुरू हुआ है, जो बीते हुए पल के बारे में, बीते हुए टाइम से मैं हमने शुरू किया, पास्ट टाइम से हमने शुरू किया, उसके बारे में जब सेंटेंस बताएगा तब हम सिंस का यूज करेंगे। सिंस के और एक यूसेज के बारे में जानिए। Since he was ill he did not attend my birthday party. मतलब वो बीमार था, इस कारण से वो बर्थडे पार्टी अटेंड नहीं कर पाया। Since he was weak he was not able to carry the load. या since he was ill he was not able to attend the school. तो वो बीमार था इसलिए वो स्कूल नहीं आ पाया। तो यहाँ पे भी जो पास्ट रेफरेंस देते हैं कि वो बीमार था इसलिए वो ये काम नहीं कर पाया, तो इस यहाँ पे भी सिंस का यूज होता है। Now let us know about the usage of for. उस सेंटेंस में फॉर का यूज होता है जहाँ पे ड्यूरेशन ऑफ टाइम बताया जाता है।
ड्यूरेशन ऑफ टाइम मतलब काम कितने देर से हो रहा है। जैसे चार घंटे से मैं पढ़ रही हूँ, बट कितने बजे से पढ़ रही हूँ ये नहीं बताया गया है। जैसे Since में हमने देखा था कि पाँच बजे से five o'clock, six o'clock, two o'clock, यहाँ पे टाइम नहीं बता रहा है कि कितना बजे से, बट कितना घंटे मैं पढ़ रही हूँ या कितने घंटे मैं काम कर रही हूँ या कितने साल मैं कहीं पे रही हूँ, ये बताया जा रहा है कि कब से रह रही हूँ ये नहीं बताया जा रहा है कि मैं 2021 से रह रही हूँ, ये नहीं बताया जा रहा है कितने साल मैंने फाइव इयर्स टेन इयर्स मैं यहाँ पे रही हूँ। You don't know the starting time of that work. So वैसे सेंटेंसेस में For का यूज़ होता है। अब For की यूसेज कुछ एग्जाम्पल्स के हेल्प से जानते हैं। I have been living in Delhi for twenty years. Twenty years क्या है? ड्यूरेशन ऑफ टाइम है। कब से रह रहे हैं, कब तक रह रहे हैं, कुछ भी नहीं पता, बट कितना दिन हो गया रहते हुए? Twenty years. You have been talking for five minutes. कितने बजे से शुरू किया बात करना यह हमें नहीं पता, अभी कितना बज रहा है ये भी नहीं पता, खाली ये बता रहे हैं यहाँ पे कि फाइव मिनट्स से हम बातें कर रहे हैं। We have been playing for two hours, दो घंटे से हम खेल रहे हैं। They have been working for four hours. कब कितने कितने घंटे हो गए इनको काम करते हुए? चार घंटे। और एक यूसेज है फॉर For का, this book is for you, ये आपके लिए है, ये बुक आपके लिए है। This book is available for one hundred rupees. That work is too much for you, ये काम बहुत ज़्यादा है आपके लिए। तो ऐसे भी यूज़ हो सकता है, बट जो Since के साथ जो डिफरेंस है ये आपको समझाने के लिए ये ऊपर के फोर एग्जाम्पल्स बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। Now let us know about the usage of from. From and since में एक पॉइंट कॉमन है, दोनों में ही पॉइंट ऑफ टाइम यूज़ किया जाता है। जैसे Monday, Tuesday, five o'clock, evening, किसी भी टाइम का नाम यूज़ किया जाता है। बट From एंड Since में एक ही डिफरेंस है, ये फ्यूचर में कोई काम होने वाला है उसके बारे में जब बताएंगे तब From का यूज़ किया जाएगा। जैसे आप कितना बजे खेलोगे? I will play play from four o'clock. आप कब से क्लास ज्वाइन करोगे? I will join my class from Monday. अभी मंडे आया नहीं है, नेक्स्ट वीक मंडे ज्वाइन करेंगे, तब हम विल का यूज़ करेंगे। I will join my class from Monday. Monday से करूँगा, करूँगी। कब से प्रैक्टिस करोगे yoga? We will practice yoga from Sunday. जो आने वाला संडे है तब से प्रैक्टिस करेंगे।
Since and from का डिफरेंस समझाने के लिए और कुछ एग्जाम्पल्स मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ, आप ध्यान से सुनिए। मैंने अभी बताया था कि Since जब हम यूज़ करते हैं इसका मतलब वो काम पहले शुरू हो चुका है, पास्ट में ही शुरू हो चुका है। बट From जब हम सेंटेंस में यूज़ करेंगे इसका मतलब वो काम फ्यूचर में शुरू होगा। Since past and from future में शुरू होगा। जैसे I have been studying since two o'clock, मतलब मैं दो बजे से पढ़ रही हूँ। अभी दो बज चुका है, मैं दो बजे से ही पढ़ना शुरू कर चुकी हूँ। But I will start studying from two o'clock, मतलब दो अभी बजा नहीं है, मैं दो बजे से पढ़ना शुरू करूँगी। तो आपको होपफुली समझ में आ गया कि Since जो काम शुरू हो चुका है ऑलरेडी वहाँ पे यूज़ होगा, एंड जो काम शुरू होगा, होने वाला है फ्यूचर में, उसके लिए From use होगा। एंड For में तो कोई स्टार्टिंग टाइम की ज़रूरत ही नहीं है, वहाँ पे ड्यूरेशन ऑफ टाइम होता है। ड्यूरेशन मतलब दो घंटा, चार घंटा, दो साल, चार साल, तो एक ड्यूरेशन ऑफ टाइम। जैसे आप कब से कितना देर से पढ़ रहे हो, दो घंटे से मैं पढ़ रही हूँ। I have been studying for two hours. Now it's time to check your understanding. Just pause the video and try to do this fill in the blanks yourself and then check the answers. Number 1, we have been celebrating Republic Day dash 26 January 1950. हम करते आ रहे हैं, सेलिब्रेट करते आ रहे हैं पहले से 26 जनवरी 1950 को। This is a point of time. So since. Number 2, I will do my homework dash half past three. मैं करूँगी तो from half past three, साढ़े तीन बजे से मैं होमवर्क करूँगी। We have, number 3, we have been walking dash 10 minutes. 10 minutes is a duration of time, तो क्या हो जाएगा for 10 minutes. You will start your work. आप, आप काम शुरू करोगे कब से? मंडे से, from Monday. He has been waiting for you since this morning. Morning से, it's a point of time. वो वेट कर रहे हैं, सो वो पास से वेट करते आ रहे हैं, सो Since होगा। She has been, number 6, she has been walking dash 2 hours. दो घंटे से, पता नहीं कौन सा टाइम था, एक बज रहा था, दो बज रहा था, दो घंटे से वो वॉक कर रही थी, तो क्या होगा? For. She has been walking dash four o'clock, since four o'clock.
चार बजे से वो वॉक कर रही थी। I have been suffering from fever dash midnight, point of time है तो क्या हो जाएगा? Since midnight. I have been suffering from fever dash two days. कौन सी two days? Duration of time है, हमें पता नहीं है कौन सी टू डेज, तो क्या हो जाएगा? For two days, दो दिन से हम, मैं सफ़र कर रही हूँ फीवर में। Dash it's hot today, let's turn on the AC. Since it's आज गर्मी है इसीलिए let's turn on the AC. These are the answers of fill in the blanks. Please verify your answers and if any doubt, please write in the comment box. Hope you have found this video helpful. Please like, share and subscribe to my channel. Thank you.